भारत के अंदर सुनाई जाने वाली कथाओं और पुराणों में न केवल देवी देवताओं का, साथ ही गंधर्व, किन्नर, यक्ष और देवदासियों का भी प्रभाव सुनने को मिलता है। देवदासी जिसका उद्देश्य होता है आध्यात्मिक रूप से अपने जीवन को लोगों के लिए समर्पित कर देना। मैं छत्तीसगढ़ हूँ। आज की इस कथा के अंतर्गत हम देवदासी नर्तकी सुतनुका और रूपदक्ष के नाम से प्रसिद्ध शख्सियत देवदत्त की प्रेम संबंधों की चर्चा यहाँ पर करेंगे। किस तरह देवदत्त की प्रेम चेष्टाओं में उलझी नारी के सुलभ हृदय के चित्रण को किस रूप में उसे विरह वेदना को झेलना पड़ा। नाट्यशाला के रंगकर्मियों के अलावा राजा और वहां के अधिकारियों के कोपभाजन का शिकार होना पड़ा और विरह की वेदना में उनको जलना पड़ा। इसका उल्लेख रूपदत्त के द्वारा जोगी माड़ा की गुफा में ब्राह्मी लिपि में चित्रित अवशेष में देखने को मिलता है। कहाँ है ये जोगी माड़ा, क्या है संबंध सीता बेंगरा से, अब हम इसकी चर्चा इस कथा के अंतर्गत करेंगे। छत्तीसगढ़ में अंबिकापुर से 50 किलोमीटर दूर स्थित है रामगढ़ की पहाड़ी, जो अपनी कला और संस्कृति की परिचायक है। कहा जाता है इसी पहाड़ी पर कुलगुरु कविश्रेष्ठ कालिदास ने अपनी रचनाओं को अंजाम दिया था। यहाँ न केवल 7 परकोटों के भग्नावशेष है, बल्कि इसकी पहाड़ी पर सीता वेंगरा की गुफा को भारत की सबसे प्राचीन नाट्यशाला का गौरव प्रदान किया है। यहाँ की गुफाओं में जो भित्ति चित्र पाए जाते हैं उनका संबंध मौर्य काल से माना जाता है। ब्राह्मी लिपि में शिलालेखों में देवदासी सुतनुका और उनके प्रेमी देवदत्त का उल्लेख है, जहाँ 5 पंक्तियों में उनका वर्णन है। उसमें सुतनुका के वर्णन करते हुए बताया गया है कि सुतनुका अत्यंत सुंदर, संगीत नृत्य कला में दक्ष थी। देवदासी सुतनुका की प्रेम कथा की नायिका है, जिसका उल्लेख भित्ति चित्र पर देखने को मिलता है। आखिर ये रूपदक्ष कौन था? रूपदक्ष और देवदासी सुतनुका थी, इसके बारे में कुछ कथाओं में उल्लेख है। दोनों नाट्यशाला में अपने रंगकर्मियों को नाट्य शिक्षा दिया करते थे और कुछ के अनुसार कहा जाता है कि ये जो रूपदक्ष देवदत्त है यह चित्रकार और शिल्पकार था और किस तरह दोनों का प्रेम परवान चढ़ा, किस तरह विरह वेदना को इन्होंने प्राप्त किया, इस कथा से प्रारंभ होती है। चेदी महाजनपद के दक्षिणी छोर पर आज जोगाम्मा देवी के देवी स्थल के निर्माण का आखिरी दिवस था। लोग शिल्पकार और चित्रकार देवदत्त को बधाइयां दे रहे थे।
आज स्वयं चेदी के राजा काशु चैद्य शुक्तिमती से चलकर आए थे। देवी स्थल के उद्घाटन के लिए पुजारियों, जोगियों, जोगनियों और देवदासियों की भीड़ से देवी स्थल किसी बड़े उत्सवगार की तरह प्रतीत हो रहा था। नृत्य और गायन की तैयारियां चल रही थी। देवी स्थल का मुख्य द्वार, नृत्य स्थल का सौंदर्य बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहा था। वस्त्रों की ऐसी चमक और देवदासियों के ऐसे गहने यहाँ की प्रजा ने पहले कभी नहीं देखी थी। राजा काशु चैद्य ने मुख्य पुजारी धर्मव्रत से नृत्य को आरंभ करने का आदेश दिया। शंखनाद के समाप्त होते ही देवदासियों के पैर थिरक उठे। ऐसा अद्भुत और अद्वितीय नृत्य देवदत्त ने पहले कभी नहीं देखा था। सुतनुका के पैर और उसके अधरों की लय देवदत्त को अपनी ओर आकर्षित कर रही थी। क्या देवदत्त के मन में प्रेम का जन्म हो रहा था या लोलुपता बस किसी पिघले अयस्क की तरह सुतनुका के सौंदर्य के सांचे में मानो ढाला जा रहा था। उत्सव समाप्त होने के बाद देवदत्त का व्याकुल मन बार बार सुतनुका की ओर सहजता से खींचा चला जा रहा था। अब तो देवदत्त का कार्य भी समाप्त हो चुका था, फिर भी उसका मन उस देव स्थली को छोड़कर जाने का क्यों नहीं कर रहा था। इसी सोच में व्याकुल देवदत्त ने सुतनुका से मिलने का निर्णय लिया और जोगीमारा गुफा की ओर चल पड़ा। रामगढ़ के उत्तरी किनारे पर जोगीमारा गुफा है, जो 30 फुट लंबी 15 फुट चौड़ी थी। इसका द्वार पूर्व की ओर गुफा में खुलने वाला था। इसे वरुण देव का मंदिर कहा जाता था, क्यों यहाँ देवदासी सुतनुका रहती थी, जो वरुण देव पर समर्पित थी। यह जोगीमारा गुफा जोगम्मा देवी स्थल से भी दिखाई देता था। देवी की आराधना और देवी स्थल पर नृत्य और गायन करने के पश्चात देवदासियां यहाँ आकर विश्राम करती थी। अर्थात सुतनुका ने इस जोगीमारा गुफा को अपने नर्तकियों के विश्राम के लिए बनवाया था। देवदासियों के खिलखिलाहट से देवदत्त के पांव रुक गए। घबराहट और अनिश्चितता से देवदत्त का शरीर शिथिल होने लगा। इतने असमर्थ वो भी देवदत्त अपनी शिल्पकला से जो पाषाणों में प्राण फूंक देता है, आज इतना असहाय था या प्रेम स्वीकार्य न होने का भय था। अरे देवदत्त आप? सुतनुका की नृत्य संगिनी सुकर्णिका ने आश्चर्य से पूछा। ऐसे अकस्मात अभिवादन जैसे किसी ने पानी पीते पक्षी को बाण से आघात कर दिया हो। देवदत्त की पलकें और श्वास दोनों ही एक पल के लिए विलुप्त हो गए। मैं तो बस नृत्य की बधाई देने आया था, देवदत्त ने घबराते हुए जवाब दिया। बधाई के पात्र तो सुतानुका है, हम तो बस उसकी संगनी है। सुतानुका देखो तो, कला आज हमारे द्वार पर स्वयं चलकर आई है। सुकर्णिका ने जब यह कहा तो उसकी आवाज पूरी गुफा में गूंजने लगी। बहुत सुना है आपके बारे में, आपकी शिल्पकारी चित्रकारी देवी स्थल के प्राण हैं, सुतानुका ने देवदत्त की ओर देखते हुए कृतज्ञ भाव से कहा। देवदत्त ने कहा, आपके नृत्य और गायन के सामने तो मैं कुछ भी नहीं। अगर जोगाम्मा प्रजा की देवी है तो आप संगीत की। इस पर सुतनुका ने कहा, देवियों की आराधना और पूजा तो होती है, मैं तो देवदासी हूँ जो कभी भी पूज्य नहीं हो सकती। देवदत्त ने कहा, ऐसा न कहो, देवदासी होना भी तो सौभाग्य की बात है।
धन, मान और इतना वैभव भला किसे प्राप्त होता है? इस पर सुतनुका ने कहा, परंतु मैं अपने मन का तो वर नहीं सकती, मेरा जीवन परतंत्र है और देवी के चरणों में समर्पित भी। भोर की पहली किरण से रात्रि भर तक की बातचीत में देवदत्त और सुतनुका के मन को एक सूत्र में बांध चुका था। देवदत्त ने विवाह का प्रस्ताव करते हुए अपनी अंगूठी सुतनुका को उपहार में दिया। उसी नाट्यशाला में कार्य करने वाले धर्मव्रत ने अपने क्रोध को नियंत्रित करते हुए देवदत्त से कहा, देवदत्त, क्या आपको देवी स्थल की मर्यादा का कोई ध्यान नहीं? आप सुतनुका को विवाह के प्रस्ताव की चर्चा भी कैसे कर सकते हैं? सुतनुका का विवाह धर्मार्थ पहले ही देवी स्थल से हो चुका है। इस पर देवदत्त ने कहा, ये कैसा अन्याय है और कैसा धर्म जो प्रेम को अपवित्र और विवाह को देवदासी प्रथा के विरुद्ध मानता है। मैं सुतनुका को वचन दे चुका हूँ। धर्मव्रत ने कहा, तुम धर्म के विरुद्ध नहीं जा सकते देवदत्त, अन्यथा मुझे राजा को अवगत करना होगा। देवदत्त की शांति देखकर धर्मव्रत की शंका प्रबल हो गई और सैनिकों को बुलावा भेजना ही उचित समझा। देवदत्त के जाने के बाद धर्मव्रत के मस्तिष्क में चिंता की रेखाएं गहरी हो गई। देवदत्त के पद जोगी मारा गुफा की तरफ बढ़े जा रहे थे। सुतनुका को लेकर उस राज्य से निकलना ही उचित होगा, इसी सोच में देवदत्त जब गुफा में पहुंचे तो वहां किसी को उन्होंने नहीं पाया और उनका मन विचलित होने लगा। समय की कमी होने के कारण देवदत्त ने गुफा के दीवारों पर सुतनुका के नाम एक संदेश उत्कीर्ण कर दिया। सुतनुका, मैं देवदत्त, हमारा प्रेम संकट में है, हमें चेदी छोड़ वत्स की ओर जाना होगा। आप मुझे नगर के बाहर जलप्रपात के निकट मिले। जब देवदासियां नगर में वापस आई तो सुतनुका ब्राह्मी लिपि में उस गुफा की भित्ति पर कुछ उत्कीर्ण लेख को देखकर सुकर्णिका से कहा, ऐसा अद्भुत और पत्थरों पर लिखने वाला तो केवल देवदत्त ही हो सकता है, परंतु मैं इसे पढ़ने में असमर्थ हूँ। कौन है जो इसे पढ़ सकता है, उसे मेरे सामने लाओ। सुकर्णिका ने कहा, ब्राह्मी लिपि और प्राकृत भाषा का ज्ञान तो चारुवंदन को ही है। सुतनुका ने कहा कि वही ना जो हमें गायन शैली सिखाते हैं, मुझे कुछ अनहोनी होने का आभास हो रहा है, हमें चारुवंदन को तुरंत ही बुलाना होगा। चारुवंदन जो मन ही मन सुतनुका से प्रेम करता था, परंतु अपने प्रेम को उसने कभी उसके समक्ष प्रस्तुत नहीं किया था। जब उसने सुतनुका को अपने से दूर जाता देखा तो वही प्रेम ऊर्जा जो उसके मन में थी पाप ऊर्जा में परिवर्तित हो गई। चारुदत्त जो सुतनुका के साथ स्वयं अपना जीवन व्यतीत करना चाहता था, उस देवदत्त के सही संदेश को न पहुंचाकर देवदत्त से मिलाने का बहाना करके सुतनुका के साथ उज्जैन की ओर निकल पड़ा। यहाँ देवदत्त के गुप्तचर भानुरथ ने देवदत्त को सूचना दी कि जनपद के सैनिक उन्हें ढूंढ रहे हैं और उनको वत्स की ओर निकल जाना ही उचित होगा। देवदत्त ने कहा, परंतु भानुरथ, मैं सुतनुका को छोड़कर कैसे जा सकता हूँ? भानुरथ ने कहा, क्षमा करें, मैंने भी यह सुना है कि सुतनुका अपने किसी प्रेमी के साथ जनपद के सैनिकों के भय से यह नगर पहले ही छोड़ चुकी है। क्या मेरा प्रेम असत्य था क्या? सुतनुका के हृदय में कोई और है क्या? ऐसे प्रश्नों और पीड़ा के साथ ही मुझे जीवन जीना होगा? इन्हीं विचारों में उलझा हुआ देवदत्त वत्स जनपद की ओर चल पड़ा। दिन के तीसरे पहर बीतने के पश्चात चारुवंदन ने श्वेत चंद्र नाम के जलप्रपात के निकट रात्रि बिताने का निर्णय लिया। रथ के घोड़ों को वृक्ष से बांधकर सुतानुका के विश्राम की आग्रह कर स्वयं किसी विचारशील सोच में डूब गया। मैं कैसे सुतानुका को बताऊं कि मैं उससे प्रेम करता हूं और देवदत्त का संदेश मैंने उसे असत्य बताया है। रात्रि की आखिरी पहर में सुतानुका जलप्रपात में स्नान के लिए गई और लौट कर देखा तो दस्युओं ने चारुवंदन की हत्या कर दी थी और सारा सामान लूट कर ले गए थे। विक्षुब्ध और दिशाहीन सुतानुका उज्जैन की ओर जाती हुई एक गणिका के समूह से जा मिली। उसी गणिका के समूह में एक लड़की थी सुरत्ना। सुरत्ना ने जब सुतानुका से उसका परिचय पूछा, उनके जाने का उद्देश्य पूछा, तो सुतानुका ने कहा, मुझे उज्जैनी में देवदत्त से मिलना है और मैं उन्हें ही वहां ढूंढने जा रही हूँ। सुरत्ना ने कहा, व्यथित न हो, देवी ने चाहा तो वे तुम्हें अवश्य मिल जाएंगे। अपनी पूरी गाथा सुरत्ना को बताने के बाद सुतनुका ने थोड़ा सा शांति का अनुभव किया। उज्जैनी पहुंचकर सुतानिका गणिका समूह के साथ में ही रहने लगी। उसका समय उन समूह की स्त्रियों को नृत्य और गायन सिखाने में व्यतीत होने लगा, परंतु देवदत्त का पता नहीं चला। एक वर्ष हो गए, सुतानुका का मन व्याकुलता से और अधिक दुखी होने लगा। निर्बलता उसके चेहरे पर दिखाई देने लगी। सुतानुका ने सुरत्ना से कहा, सुना है वत्स में किसी भव्य देव स्थल का निर्माण हो रहा है और मुझे संदेह है कि देवदत्त वहां अवश्य आएंगे। सुरत्ना ने कहा, तुम देवदत्त को मन से त्याग क्यों नहीं देती? उन्हें भूल जाना ही तुम्हारे लिए उचित होगा। इस पर सुतानुका ने कहा, ऐसा न कहो, मेरा प्रेम इतना निर्बल और क्षणिक नहीं हो सकता। बस एक बार मुझे वत्स की ओर ले चलो। सुरत्ना ने कहा, हमें वत्स पहुंचने में कई माह लग जाएंगे, हमारे पास इतना धन भी तो नहीं है। हाँ, अगर तुम अपनी मुद्रिका मुझे दे दो तो हम वत्स की ओर अवश्य ही जा सकते हैं। ऐसा सुनकर सुतानुका का मन मानो ज्येष्ठ महीने के किसी सूखे हुए फूल की भांति हो गया। उसने मन में सोचा कि देवदत्त की इस प्रेम प्रतीक इस अंगूठी को मैं किसी और को और क्यों दे दूं, यही तो मेरा बल है। ऐसा सोचते हुए सुतानुका ने उस सुरत्ना से कहा, मैं अपने आभूषण और बचा हुआ धन तुम्हें देने के लिए तैयार तो हूँ, परंतु यह अंगूठी मैं तुम्हें नहीं दे सकती। उस गणिका का समूह अगले ही दिन वत्स जनपद की ओर चल पड़ा। उज्जैनी से वत्स पहुंचने में कई महीने बीत गए। वत्स की सीमा का प्रवेश होने से पहले ही दिन सुरत्ना ने सुतानुका को नींद में पाकर उसकी अंगूठी को चुरा लिया और बिना बताए उस समूह को छोड़ दिया। कुछ सप्ताह तक सुतानुका ने बुनाई का काम भी किया। साधारण प्रजा देवदत्त के नाम से परिचित नहीं थी, इसलिए देवदत्त को पूछते पूछते सुतानुका एक ऐसे घर पर पहुंची जहां की स्त्री ने सुतानुका की उस अंगूठी को पहनकर रखा था। सुतानुका को समझते देर न लगी कि धन के अभाव में सुरत्ना ने उस अंगूठी को चुराया और इस स्त्री को बेच दिया है। सुतानुका ने मुद्रिका को पुनः प्राप्त करने का आग्रह किया, परंतु उस स्त्री ने उसे देने से मना कर दिया। देवदत्त मिले ना मिले, परंतु मैं उनके उपहार और स्मृति को भला कैसे खो सकती हूँ। यही सोच उस सुतनुका को अंदर ही अंदर खाए जा रही थी। उसी रात सुतनुका अंगूठी चुराने के अपराध में पकड़ी गई। इधर देवदत्त राजा उदयन के राज दरबार में एक महान चित्रकार और शिल्पकार के रूप में स्थापित हो चुके थे। नगर की कोई भी कला बिना देवदत्त की अधूरी थी। राजा उदयन के राज्य में चोरी और उसके लिए मृत्यु दंड देना एक नियम था। राजा उदयन ने देवदत्त को बुलाया और कहा, देवदत्त, मैं अपने राज्य में चोरी जैसे अपराध और उसके दंड के संदेश को प्रजा तक पहुंचाना चाहता हूं। अतः जब कल प्रातः काल में अपराधी को प्राण दंड दिया जा रहा हो तो आप इस घटना को चित्रांकित करें, जिससे हम राज्य को एक संदेश के रूप में समर्पित करेंगे। दिन के पहले पहर से ही प्रजा नगर के मृत्यु स्थल पर एकत्रित होने लगी। नगर के मध्य में यह स्थल अपराधियों को सार्वजनिक रूप से दंड देने के लिए ही बनाया गया था। सुतानुका के दोनों हाथों में हथकड़ियां थी, बाल बिखरे हुए थे, आंखें शुष्क थी, मानो वर्षों से वह सोई ना हो। विशाल उद्घोष के साथ देवदत्त का मृत्यु स्थल पर प्रवेश होता है। सुतानुका को देखकर देवदत्त के हाथ से रंग कूचा, जिससे वह अपनी कला को आकार देता था, छूट गया। ये कैसा संयोग, जिसे प्रेम किया उसी के मृत्यु का चित्रण, ऐसी जीवन परीक्षा, ये देखने से पहले मैं नेत्रहीन क्यों नहीं हो गया। ऐसे विचारों ने देवदत्त को पल भर के लिए विवेक शून्य कर दिया। प्रजा मृत्यु उद्घोष की प्रतीक्षा कर रही थी। अचानक देवदत्त की पत्नी आध्या का स्वर संपूर्ण प्रांगण में गूंज उठा, रुको, ये कैसा घोर अन्याय है, सुतनुका निरपराध है। देवदत्त ने आश्चर्य और दुखी मन से आध्या की ओर देखा। स्वामी, आपके और सुतनुका के प्रेम संबंध को छिपाने के लिए सुरत्ना ने मुझे इस धन का अनुरोध किया। उसी ने बताया कि वो मुद्रिका आपकी है जिसके लिए सुतनुका को मृत्यु दंड दिया जा रहा है। संपूर्ण वृत्तांत राजा उदयन के सामने कहने के पश्चात आध्या शांत हो गई। राजा ने सुतानुका को मृत्युदंड से मुक्त कर दिया, परंतु सुतानुका को स्वयं के मुद्रिका के चोरी के अपराध में जनपद से निष्कासित करने का आदेश दिया। सुतानुका के हाथों की हथकड़ी खोल दी गई। मेरे प्रेम का अपराधी कौन है? देवी जोगाम्मा, प्रजा, राजा, देवदत्त या मैं स्वयं? दंड तो केवल मुझे मिला। क्या यही प्रेम है? किसी नदी की तरह सागर की तलाश में भटकना। चेदी से उज्जैनी, उज्जैनी से वत्स, मैंने अपने पांव के छाले आंसुओं से धोए हैं। मुद्रिका के अपराध से तो मैं मुक्त हो गई, परंतु इस प्रेम से मुक्ति मुझे कौन दिलाएगा? संभवतः निर्वाण इतना कहकर सुतनुका किसी अज्ञात दिशा की ओर चल पड़ी। सुतनुका के देवदत्त को छोड़कर जाने के पश्चात देवदत्त के मन में जो आत्मग्लानि होती है और किस तरह दोनों एक दूसरे की विरह में जीवन व्यतीत करते हैं, इस विरह वर्णन को इस रूपदत्त ने जोगी माड़ा के गुफा में ब्राह्मी लिपि में चित्रित किया है, जिसका उल्लेख आज भी हमें साक्ष्य के तौर पर देखने को मिलता है। यह सीता वेंगरा की गुफा और जोगी माड़ा की गुफा न केवल पर्यटन का माध्यम है, बल्कि वहाँ दो व्यक्ति के प्रेम का एक संबंध भी देखने को मिलता है। मैं छत्तीसगढ़ हूँ, इसके अंतर्गत आज आपने देवी सुतनुका और रूपदत्त के प्रेम के वर्णन को सुना है। ऐसी ही अनसुनी कहानियों को लेकर मैं फिर से आप सभी के सामने उपस्थित होंगी। तब तक के लिए मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। Thank you, love you and God bless you to all my बच्चा।